आज का यह वीडियो मध्य प्रिदेश के गुरुफ 4 की वेकिंसी के बारे में हैं। इसमें सायक ग्रेट 3, स्टैनोग्राफर, स्टैनो टाइप टेस्ट, टाटा इंट्री ऑपरेटर, इनके डी पोस्ट है। इसकी स्टारिंग डेट 22-6-2018 है और क्लोजिंग डेट 6-7-2018 है। इसकी एप्लिकेशन फीस अंडेजर्ब के लिए 500 और स्टैस्टी ओबिसी के लिए 250 है। इसकी एक्जाम डेट 28-29 जुलाई 2018 है। एक्जाम दो शिप्ट में होगा। फर्स्ट नौ से बारा और सेकेंड दो बज़े से चार बज़े तक। इसका पैटर्ण इसमें जनरल नौलेज, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, जनरल अवेर्नेस और कंप्यूटर पूछा जाएगा। एक्जाम 100 माक्स होगा, इसमें लगबग 2700 पोस्ट हैं, पोस्ट को अलग-अलग डिस्क्राइब करना और कॉलिफिकेशन को अलग-अलग बताना पॉसिबल नहीं होगा। तो हम minimum qualification को देखते हैं, बाकी आप पोस्ट के साबसे rulebook में जाके अच्छ से देखनें। इसमें सभी पोस्ट के लिए 12th pass होना कमपसरी है। सेकेंड, computer का certificate होना चाहिए, UGC certified, या किसी open university का diploma होना चाहिए, या government, polytechnic college से office management का course किया हो, या ITI से computer की degree हो, या NCVT, SCVT का diploma भी मानने होगा। यादि computer application में आपकी पास degree है, तो भी आप इस song को भढ़ सकते हैं। प्लस आपकी पास CPCT का scorecard होना कमपसरी है, हिंदी में 20 word per minute और English में 30 word per minute, कुछ पोस्ट अश्रोलिपी वालों के लिए और स्टोनोग्राफर के लिए भी है। इन सारी पोस्टों में से 5 प्रकार की ऐसी पोस्ट हैं जिनमें केबल 12th pass होना कमपसरी है। जैसे नगरपालिका निगम उध्यान परिवेक्षक पोस्ट कोर्ट 29 इसकी 28 पोस्ट हैं इसमें 12th pass होना कमपसरी है। साहयक राजस्व निरक्षक पोस्ट कोर्ट 30 इसकी 27 पोस्ट हैं इसमें भी 12th pass होना कमपसरी है। थर्ड है सहायक राजस्व निरक्षक, पोस्ट कोर्ट 31, इसकी 83 पोस्ट है, उजयन जिला के लिए, इसमें भी 12 पास होना कमपसरी है, इसकी बाद है सहायक राजस्व निरक्षक, जबलपुर्ट, पोस्ट कोर्ट 32, इसकी 5 पोस्ट है, इसमें भी 12 पास होना कमपसरी है, इसक के सारे eligibility criteria को आप rule book में अच्छे से देख लें क्योंकि इस वीडियो में सारी विकेंसी को detail में describe करना possible नहीं होता finally ऐसे ही new videos के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लें ताकि आप कभी भी कोई new video विश्च न कर पाए finally thanks for watching